Hello students, welcome to parikshacoach wings your dream. तो दोस्तों, current affair की जैसे डेली मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड कराऊं, उसी क्रम में नया मॉक टेस्ट लेकर आज मैं फिर आपके साथ जुड़ गया हूं। अगर आपने प्रीवियस मॉक टेस्ट नहीं देखे हैं तो Playlist में जाके देख लें और साथ ही एंड स्क्रीन पर भी मैं उसका लिंक आपको दे दूंगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले उसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर सेट कर लें, इससे आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। लाइक और शेयर जरूर कर लें। पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे telegram channel को ज्वाइन करें, इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही अधिक ऑनलाइन तैयारी के लिए आप हमारी ऐप parikshacoach को, अ, प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, लेकिन इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य सरकार ने एफआईआर आपके द्वार योजना की शुरुआत की है? किस राज्य सरकार ने, योजना का नाम है एफआईआर आपके द्वार, इस योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? चारों आप, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए, फिर जब मैं आंसर बताऊं तो उसको मैच करिए। और इसके साथ ही टोटल क्वेश्चन कंप्लीट होने पे आप बताइए आपके कितने सही है, कमेंट बॉक्स में अपने नाम के साथ जरूर हमें कमेंट करके बताएं, ठीक है। तो किस राज्य सरकार ने एफआईआर आपके द्वार योजना की शुरुआत की है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाणा या इनमें से कोई नहीं? तो right answer B, B is the right answer. Madhya Pradesh सरकार ने एफआईआर आपके द्वार योजना की शुरुआत की है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के तंजावुर नेतवर्क्स और आराम बाबुर वुड कर, कर्विंस को जीआई टैग मिला है? किस राज्य के तंजावुर कोमा नेतवर्क्स और आराम बाबुर वुड कार्विंग्स को जीआई टैग मिला है? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके राइट आंसर बताइए। A Rajasthan, B Haryana, C Tamil Nadu या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। तो ये जो अवार्ड दिए गए हैं, जीआई टैग दिया गया है किसको? तमिलनाडु को दिया गया है, तमिलनाडु राज्य को दिया गया है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेड कप हार्ट अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? फेड कप हार्ट अवार्ड जीतने वाली पहली महिला कौन है? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। A Sania Mirza, B PV Sindhu, C Saina Nehwal या डी इनमें से कोई नहीं। सही आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। तो Fed, Fed Cup Heart award जीतने वाली जो पहली भारतीय महिला है वो है सानिया मिर्जा। कौन है? सानिया मिर्जा। तो A is the right answer, जिन्होंने ए टिक किया उनका ये सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया है? किस राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं, युवाओं के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया है? A Rajasthan, B Uttarakhand, C Haryana या डी इनमें से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर होगा आपका B Uttarakhand. B is the right answer. Uttarakhand सरकार ने बेरोजगार युवाओं के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया है। क्लियर है? लाइक और शेयर करते रहें, लाइक और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Wuhan diary dispatch from a quarantine city Wuhan diary dispatches from a quarantine city नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? जैसे कि पिछले मॉक टेस्ट में मैंने आपसे बताया था, जो करंट में बुक्स लिखी जाती हैं इनसे संबंधित एक current affair का क्वेश्चन आपको जरूर देखने के लिए मिलता है। तो इस तरह के जितने क्वेश्चन आए उनको आप अच्छे से तैयार करते रहें। Wuhan diary dispatches from a quarantine city इस किताब को किसने लिखा है? चारों ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर, जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए राइट आंसर क्या होगा। A Fang Fang, B Richard Helly, C Lee Saint Bailey या डी इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए किसने लिखा है ये। तो ये किताब लिखी गई है फांग फांग द्वारा। किसके द्वारा? फांग फांग के द्वारा लिखा गई है। A is the right answer. जिन्होंने ए टिक किया उनका ये उत्तर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। बेंजामिन नेतन्याहू किस देश के पांचवी बार प्रधानमंत्री बने हैं? A Poland, B Israel, C Scotland या डी इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए कौन सा आंसर सही होगा। तो राइट आंसर होगा बी इजराइल। बी इजराइल के बेंजामिन नेतन्याहू पांचवी बार प्रधानमंत्री बने हैं। तो जिन्होंने बी टिक किया उनका ये सही है। लाइक और शेयर करते रहें। पीडीएफ के लिए हमारे telegram channel को ज्वाइन करें, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और साथ ही parikshacoach ऐप को डाउनलोड करें, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, या आप डायरेक्टली अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस देश ने अपने नए मानचित्र में कालापानी क्षेत्र पर अपना दावा किया है? कालापानी जो क्षेत्र है उस पर किस देश ने नए अपने मानचित्र में उसे अपने एरिया में अंदर दर्शाया है, वो कौन सा देश है? A Bangladesh, B Nepal, C Bhutan या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा B Nepal. Nepal is the right answer, B is the right answer. Nepal ने अपना जो नया मानचित्र जारी किया है उसमें काला पानी को नेपाल में दिखाया है, अपने अंडर अपना क्षेत्र पर उस, उस क्षेत्र पर अपना दावा किया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, नेशनल टेस्ट अभ्यास मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? नेशनल टेस्ट अभ्यास मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? ए गूगल, बी मानव संसाधन मंत्रालय, सी अमेजॉन या डी इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में टाइप करके राइट आंसर क्या होगा। तो नेशनल टेस्ट अभ्यास मोबाइल ऐप जो है वो मानव संसाधन मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। किसके द्वारा? मानव संसाधन मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। तो B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आतंकवादी आतंकवादी विरोध दिवस कब मनाया जाता है? आतंकवादी विरोध दिवस कब मनाया जाता है? ए 20 मई, बी 19 मई, सी 21 मई या डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा? तो आतंकवादी विरोध दिवस जो मनाया जाता है वो कब मनाया जाता है? 21 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 21 मई को। दिवस से संबंधित एक क्वेश्चन अक्सर आता है और इसके ऊपर मैंने एक पहले लेक्चर भी दिया था, वो आप Playlist में जाके देख सकते हैं। तो इससे संबंधित एक क्वेश्चन आपको देखने के मिलेगा। तो 21 मई को आतंकवादी विरोध दिवस मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस शहर के 100% सौंदर्यीकरण के लिए योजना शुरू की है? केंद्र सरकार ने किस शहर के 100% के सौंदर्यीकरण के लिए योजना शुरू की है? किस शहर के लिए योजना शुरू की गई है? A Rajkot, B Konark, C Indore या डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर क्या होगा? तो जो केंद्र सरकार द्वारा 100% सौंदर्यीकरण की जो योजना शुरू की गई है वो कोणार्क शहर के लिए की गई है। किसके लिए? कोणार्क शहर के लिए की गई है। तो B is the right answer. जिन्होंने बी टिक किया उनका ये आंसर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में मी अन्नपूर्णा पहल का शुभारंभ हुआ है? किस राज्य में मी अन्नपूर्णा पहल का शुभारंभ हुआ है? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करिए। राइट आंसर क्या होगा? A Maharashtra, B Rajasthan, C Haryana, D इनमें से कोई नहीं। तो मी अन्नपूर्णा पहल का जो शुभारंभ हुआ है वो महाराष्ट्र में किया गया है। किसमें? महाराष्ट्र में किया गया है। तो A is the right answer, A answer सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में दीदी वाहन सेवा शुरू की गई है? किस राज्य में दीदी वाहन सेवा शुरू की गई है? A Orissa, B Madhya Pradesh, C Maharashtra, D इनमें से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके राइट आंसर बताइए। लाइक और शेयर करते रहें। टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों के तरह की तैयारी के लिए चैनल को विजिट करें। लाइक और शेयर करने में कंजूसी ना करें। अगर आप चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे telegram channel को ज्वाइन करें, वहां से आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही parikshacoach ऐप को डाउनलोड करें अपने प्ले स्टोर से आज ही। तो राज्य में, किस राज्य में दीदी वाहन सेवा शुरू की गई है? तो दीदी वाहन सेवा जो है मध्य प्रदेश में शुरू की गई है। कहां पर? मध्य प्रदेश में शुरू की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। B is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरटेल अफ्रीका ने कोविड 19 से प्रभावित बच्चों और परिवारों की मदद के लिए किसके साथ समझौता किया है? एयरटेल अफ्रीका ने कोविड 19 प्रभावित बच्चों और परिवारों की मदद के लिए किसके साथ समझौता किया है? किस संस्था के साथ समझौता किया है? चारों ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, स्क्रीन पर चारों ऑप्शन देखिए और कमेंट बॉक्स में टाइप करके राइट आंसर बताइए। A World Bank, B W H O, C UNICEF और या डी इनमें से कोई नहीं। तो एयरटेल अफ्रीका ने कोविड 19 से प्रभावित बच्चों के परिवारों को मदद करने के लिए जो समझौता किया है वो किसके साथ किया है? यूनिसेफ के साथ ही समझौता किया गया है। तो C is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने ट्रांसजेंडर के लिए अलग संगरोध केंद्र की स्थापना की है? किस राज्य ने ट्रांसजेंडर के लिए अलग संगरोध केंद्र की स्थापना की है? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं। A Paschim Bengal, B Manipur, C Andhra Pradesh है डी इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए कौन सा सही होगा। तो ट्रांसजेंडर के लिए अलग से संगरोध केंद्र की स्थापना जो की गई है वो मणिपुर राज्य सरकार द्वारा की गई है। किसके द्वारा? मणिपुर राज्य सरकार द्वारा की गई है। तो B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने मेडिकल डिवाइस और डायग्नोस्टिक पर उत्कृष्टता की स्थापना करने की घोषणा की है? किसने मेडिकल डिवाइस और डायग्नोस्टिक्स पर उत्कृष्टता की स्थापना करने की घोषणा की है? चारों ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर जल्दी से देखिए। IIT Kharagpur, B IIT Delhi, C IIT Kanpur या डी आईआईटी मद्रास। तो किसने घोषणा की है? ये आईआईटी खड़गपुर द्वारा घोषणा की गई है। तो ए इसका सही आंसर होगा। तो दोस्तों पहले तो मैं आपको 20 क्वेश्चन पर डे आपको दे रहा था, लेकिन आज कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से 15 क्वेश्चन दिए, लेकिन आप उसकी चिंता मत करिए, आगे आने वाले टेस्ट में मैं क्वेश्चन बढ़ा दूंगा, आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन उतने ही मिलेंगे, तो आप उस चीज़ से बेफिक्र रहिए। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर सब्सक्राइब नहीं किया है। साथ ही हमारी ऐप parikshacoach को अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
telegram channel को ज्वाइन कर लें अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो। तो मिलता हूँ अगले टेस्ट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।